तो हेलो फ्रेंड्स, आज फिर से आए हम नई टेक न्यूज़ के साथ। तो सबसे पहले हम बात करने वाले हैं Oppo के Reno 7 सीरीज के बारे में। तो Oppo ने ऑफिशियली कंफर्म कर दिया कि ये 25 नवंबर को जो अपनी Reno 7 series है वो चाइना में लॉन्च कर रही है और उसके बाद हमको बहुत ही जल्दी इंडिया के मार्केट में भी देखने को मिलने वाली है। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही वो निकल के आ रही है Mediatek के प्रोसेसर की तरफ से। Mediatek ने अपने 9000 प्रोसेसर के साथ साथ जो कि 4 एन एम पे बेस है उसके साथ साथ 7000 प्रोसेसर के बारे में भी बता दिया है जो कि 5 एन एम पे बेस है। तो आप देखते हैं ये मार्केट में कब तक आते हैं और सबसे पहले कौन सी ब्रांड इन प्रोसेसर को अपने फ़ोन के अंदर लेके आती है। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही वो निकल के आ रही Vivo के V twenty three E five G model के बारे में। अभी ये लॉन्च भी नहीं हुआ और उसके जो कुछ जो फीचर्स है वो सामने निकल के आए। इसमें आपको Dimensity 810 का प्रोसेसर देखने को मिल सकता है और साथ ही साथ इस फ़ोन के अंदर आपको एट जी बी रैम देखने को मिलेगी और ये आपको आउट ऑफ बॉक्स एंड्रॉयड 11 पे मिलेगा। तो ये 23 तारीख को लॉन्च होने वाला है, उससे पहले से फीचर जो हमारे सामने आ गए हैं। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही है वो निकल के रही है Amazon की तरफ से। Amazon ने अपना जो एक नया लोगो यानी कि जो अपना नया आइकॉन है वो अपडेट किया है, वो कुछ देखने में इस तरह का होने वाला है। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही वो निकल के आ रही है Redmi की तरफ से। Redmi जल्दी अपना एक कोई फ़ोन लेके आने वाला है जो उनका Mediatek का Dimensity 9000 पे बेस होगा और क्या पता ये शायद Redmi का के फिफ्टी हो सकता है। तो हमको शायद जल्दी हमको Redmi की तरफ से कोई जो फ़ोन देखने को मिल सकता है जिसमें हमको Dimensity 9000 प्रोसेसर देखने को मिलने वाला है। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है Realme की तरफ से। Realme के अभी हाल ही में दो फिफ्टी सीरीज के दो फ़ोन लॉन्च हुए थे। अब शायद Realme का एक नया फ़ोन लॉन्च होने वाला है जो कि फिफ्टी ए प्राइम होगा और साथ ही साथ Realme अपना सी सीरीज का सी थर्टी फाइव भी जल्दी लॉन्च करने वाली है। तो हमको मार्केट में ये दोनों फ़ोन बहुत ही जल्दी देखने को मिलने वाले हैं। और जो हम नेक्स्ट बात करने वाले हैं वो हम बात करने वाले हैं सैमसंग के ए तेरह फाइव जी मॉडल के बारे में। इसके कुछ फीचर सामने निकल के आए हैं। इसमें आपको चार जी बी और छः जी बी के दो वेरिएंट्स देखने को मिलेंगे। साथ ही साथ बात करें इसके कैमरे की, इसमें आपको फिफ्टीन मेगापिक्सल का मेन कैमरा मिलने वाला है। बात करें बैटरी की, इसमें आपको पाँच हज़ार एम एच की बैटरी मिलने वाली है, पच्चीस वाट का फास्ट चार्जिंग मिलने वाला है और इसमें आपको एंड्रॉइड इलेवन मिलेगा। बात करें फिंगरप्रिंट में, इसमें आपको साइड में फिंगरप्रिंट मिलने वाला है और प्रोसेसर इसमें आपको Dimensity 700 का देखने को मिलने वाला है। और जो नेक्स्ट न्यूज़ निकल के आ रही है वो निकल के आ रही है वाईफाई सेवन की तरफ से। हमको वाईफाई सेवन 2022 में बहुत जल्दी देखने को मिलने वाला है। इस टाइम पे हम अगर हम बात करें तो हमने काफ़ी सारे फ़ोनों के अंदर हमको वाईफाई सिक्स का सपोर्ट मिलता है। तो इसमें जो ट्रांसमिशन रेट है वो nine point six G B P S है और हमको वाईफाई सेवन में हमको ये thirty G B P S देखने को मिलने वाली है। बात करें हम इसके एम आई ओ एम आई के बारे में तो इसमें हमको एट बाई एट मिलता है, बट हमको वाईफाई सेवन में हमको सिक्सटीन बाई सिक्सटीन मिलेगा, यानी कि काफ़ी चीज़ें इसमें हमको अपडेट होकर मिलने वाली है। तो देखते हैं कि वाईफाई सेवन में हमको कितनी ज़्यादा अच्छी स्पीड मिलने वाली है। तो I hope आपको आज की टेक न्यूज अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर देना। अगर आप चैनल पे नहीं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि ऐसी आपको डेली जो लेटेस्ट न्यूज आपको देखने को मिलते रहे। तब तक के लिए thank you.